हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel Crypto with Vishal. तो फ्रेंड्स, Bitcoin के बारे में अगर हम लोग बात करें यहाँ पे, तो Bitcoin थोड़ा डाउनफॉल में आ गया हुआ है और करंटली जो है वो ट्रेड कर रहा है 31,800 और 900 की रेंज के बीच में यहाँ पे। तो अभी कुछ एक छोटा सा बिल्कुल नन्ना मुन्ना सा एक ग्रीन कैंडल यहाँ पे बना है और उससे पहले हमें बहुत ज़्यादा थोड़ा उम्मीद हो रही थी कि शायद ये और डिप में जाएगा। अब एक बार ये कैंडल आपका क्लोज होगा उसके बाद हमें थोड़ा यहाँ पे जो क्लियर सिचुएशन है वो पता चलेगी यहाँ पे। तो अभी छोटे-छोटे रेजिस्टेंस लेवल है अभी, पर अगर ये 30,000 के एक बार अगर नीचे जाता है तो हमारे लिए काफ़ी क्रिटिकल यहाँ पे हो सकता है। मार्केट के बारे में अगर हम लोग बात करें तो कुछ यहाँ पे अच्छी जो न्यूज़ है वो है। सबसे पहले तो आज फोर्टीन, डेट है और 14 जुलाई। अगर मैं अभी पैराग्वे का टाइम चेक करूं, पैराग्वे टाइम, तो अभी वहां पे दो बज के उन्नीस मिनट हुए हैं रात के और 14 तारीख की वो डेट थी जब वहां पे जो बिटकॉइन लॉ को प्रेजेंट करने की बात थी वो आ रही थी। तो एक बार जब वहां पे दिन निकलेगा तब अगर मैं इंडिया के बारे में बात करूं तो हमारे वहां पे वो टाइम पे रात हो चुकी होगी, तो वो एक इम्पॉर्टेंट रहेगा कि उस लॉ में क्या आता है। अगर वहां पे बिटकॉइन प्रपोज करने की बात हो रही है, उसके बाद थोड़ा पॉजिटिविटी आती है तो उससे भी मार्केट को काफी फर्क पड़ेगा। और वो प्रेजेंट के टाइम पे अगर कोई इश्यू हो गया और अगेन कोई बात आ गई सिक्योरिटी को लेके या रेगुलेटरी को लेके, तो हो सकता है कि हमें एक और यहाँ पे बड़ा डाउनफॉल बिटकॉइन में देखने को मिल सकता है। यहाँ पे एक और बहुत इंटरेस्टिंग न्यूज आ रही है कि 10 साल से एक वेल का अकाउंट था जो एक्टिव नहीं था, वो सडनली यहाँ पे एक्टिव हो गया और जो अकाउंट है उसके अंदर अराउंड 791 बीटीसी पड़े हुए हैं। तो 10 साल तक जो अकाउंट अभी तक डीएक्टिवेट था, सडनली वो अकाउंट जो एक्टिवेट हो गया है। अभी भी उन्होंने बिटकॉइन को यहाँ पे, अगर आप ये न्यूज़ को पढ़ेंगे, ये रही न्यूज़ कि टोटल 25 मिलियन का जो करंट प्राइस है उस बिटकॉइन का अभी है और 10 साल से ये ऑलमोस्ट जो था डेड पड़ा हुआ था। तो अब ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज है कि सडनली इतने साल बाद अकाउंट में अगर ये एक्टिव हुआ है तो किस लिए हुआ है, क्या निकालने वाले हैं, क्या करने वाले हैं इस अकाउंट में। तो वो भी एक इंपॉर्टेंट और एक इंटरेस्टिंग चीज है जो और हमें आने वाले टाइम में पता चलेगी, या फिर मार्केट के अंदर कोई बड़ा मूवमेंट होने वाला है उस वजह से ये जो बिटकॉइन का जो अकाउंट है ये एक्टिवेट हुआ है। अगली जो न्यूज है यहाँ पे वो बेसिकली एक एक्सचेंज है, फिडेलिटी डिजिटल नाम से वेबसाइट है ये बाहर की और काफी बड़ी वेबसाइट है। ये अभी अपना सेवेंटी फाइव, सेवेंटी परसेंट का जो स्टाफ है वो Crypto के लिए डेडिकेटेड यहाँ पे रिक्रूट करने की इनकी बात हो रही है। और इनका बोलना यह है कि आने वाले टाइम में Crypto के अंदर बहुत बड़ा बूम आने वाला है, जिस वजह से ये लोग 70% का Crypto की तरफ अपना जो स्टाफ है वो डालने की बात कर रहे हैं। तो ये भी अगेन एक, अगर इतनी बड़ी फर्म जो है वो प्लान कर रही है कि हमें अगर रिक्रूटमेंट करनी, हमें अगर हायरिंग करनी है तो कुछ ना कुछ उन्होंने ज़रूर वहाँ पे सोच समझ के ही ये चीज़ को करी होगी। और कोई खास मार्केट के बारे में न्यूज़ हमारी यहाँ पे है नहीं। कल ही हम लोगों ने जो इन्फ्लेशन रेट की बात करी थी वो हमने कल के न्यूज़ में ऑलरेडी डिस्कस करी थी और वो तेरह साल का जो है सबसे हाई लेवल पे आया है यूएस में, उस वजह से भी काफ़ी इम्पैक्ट पड़ा है बिटकॉइन के प्राइस में, जो अभी हमें यहाँ पे काफ़ी कल से अब तक जो है सडनली मिला था। कल भी मैंने आप लोगों को वही न्यूज़ बताई थी कि जो इन्फ्लेशन रेट था उसके बारे में न्यूज़ आने वाली थी और वो आ गई हुई है, जिससे काफ़ी बड़ा यहाँ पे बिटकॉइन के प्राइस में जो है हमें डंप नीचे की तरफ देखने को मिला है। एंट्री लेने के भी यही जो है टाइम है, पर थोड़ा सा अगर आप वेट करें, यहाँ से भी अगर आप चाहें तो एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि अभी अगर जो कॉइन्स हैं उनके रेट अगर आप देखेंगे तो एक्सट्रीम लेवल पे यहाँ पे चल रहे हैं। तो अगर आप यहाँ पे ऑल्ट कॉइन के बारे में देखते हैं तो प्राइस जो है वो ऑलरेडी यूएसडीटी में भी अगर मैं देखूं तो बहुत कम चल रहा है सबका प्राइस। तो ये भी एक अच्छा यहाँ पे टाइम है कि अगर आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो अगर थोड़ा सा लॉन्ग रन पे आप करना चाहते हैं तो यहाँ पे अच्छे से आप यहाँ पे कर सकते हैं। और अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट हर कॉइन का जो प्राइस है वो इस समय काफ़ी काफ़ी अगर मैं बोलूँ नीचे चल रहा है। अगर हमारे जो इंपॉर्टेंट कॉइन है एडीए की बात करें हम लोग, तो एडीए देखिए अभी कहाँ पे ट्रेड कर रहा है, ये ऑलमोस्ट ये बहुत नीचे के जंप लगे हैं, तो ये अच्छे एंट्री पॉइंट्स हैं कॉइन में। अभी अगर आपको ये है कि करना है बाय तो मेरे हिसाब से अच्छा टाइम है ये, पर हाँ मार्केट के नीचे डाउन जाने के चांसेस अभी भी हैं। तो अगर रिस्क में बाय करना है तो मैं बोलता हूँ बिल्कुल ठीक है, बाय कर सकते हैं, और अगर थोड़ा वेट करेंगे तो आपको और अच्छे प्राइस में चीजें मिल सकती हैं, क्योंकि ऑलरेडी बीटीसी जो है यहाँ पे 31,800 और अभी तो थोड़ा और नीचे हो गया 31,700 और 800 की जो रेंज है वहां पे ये चल रहा है। मेरे से अगर आप पर्सनली पूछेंगे तो मैं अभी कोई कॉल नहीं ले रहा हूं यहाँ पे। थोड़ा सा मेरा एम है कि एक बार अगर ये 30,000 को टच कर लेता है बीटीसी तो डेफिनेटली मैं बड़ा अमाउंट इस बार लगाने वाला हूँ। काफ़ी टाइम से मैं वेट कर रहा हूँ उसी का, 30 का लास्ट टाइम एक्चुअली मेरा रह गया था, कुछ मैं और काम में बिजी था, तो एक बार वो 30 का जो टच है वो एक बार आ जाए तो मेरा थोड़ा सा आ, क्या बोलते हैं आपकी थोड़ा सा पैनिक जो हो जाता है वो लाइन पे कम हो जाता है, क्योंकि उसके बाद आपको पता है कि अगर ये नीचे भी जाएगा तो 30 वाला लेवल तो बहुत इजीली जल्दी आने वाले टाइम में रिकवर हो जाएगा। लॉन्ग रन पे अगेन अभी भी मैं 100% अगर आप आ, मेरे को बोलेंगे तो मैं 100% श्योर हूँ इस चीज़ को लेके कि आने वाले टाइम में बिटकॉइन डेफिनेटली 1 लाख डॉलर जाएगा ही जाएगा।
शॉर्ट टर्म पे बिल्कुल हो सकता है कि आप लोगों को ये जो मैं नंबर बोल रहा हूँ आप लोगों को ना लगे, पर लॉन्ग रन पे ये नंबर 101% जल्दी ही आपको जाते हुए दिखाई देंगे और वो टाइम पे जितना भी नेगेटिव में आपका जो पोर्टफोलियो है चल रहा है वो बहुत ईजिली आपका जो ग्रीन कलर है उसमें आ जाएगा। तो ये था फ्रेंड्स हमारा आज के बारे में मार्केट का अपडेट। वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इसको लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चैनल में अगर आप नए हैं और आगे भी मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.